रिजल्ट निकाले जाने की मांग को लेकर पिछले छे दिन से शिमला में अंशन पर बैठे जे ओए आई टी वर अन्नी पोस्ट कोड के अभिर्थियों ने बुधवार को हिमाचल विधानसभा के बजट सत्र के पहले दिन शिमला की चौड़ा मैदान में प्रदर्शन किया। चौड़ा मैदान से सरकार के खिलाफ नारिबाजी करते विधानसभा की ओर निकले लेकिन चौड़ा मैदान में ही पुलिस ने बैरिकेट लगा कर उन्हें रोक लिया। और ऐसे कई युवा हैं जिनकी आयू सीमा नौकरियों की भरती के लिए पूरी हो रही है। ये बेरोजगार युवा सरकार से लगातार मांग कर रही हैं लेकिन आशवासन ही मिल रहे हैं। अभियर्तियों ने दो टूप कहा कि सरकार रिजल्ट घोशित करें या उन्हें जहर देकर मार डाले या फिर जेल में डालतें। यदि सरकार जल्द रिजल्ट घोशित नहीं करती है तो वे अपना प्रदर्शन जारी रखेंगे और आमरण अंशन की ओर बढ़ेंगे। जे ओए आईटी अभियर्ति क्या बोले सुने। सुप्रीम कोट से भी जज्ज्मेंट आईए कि हमारा जो रिजल्ट है ठासाथ 1667 पदों पर इसे सौल्व कर दिया जाए और हाई कोट से भी आपका जो रिजल्ट है तीन महींने के अंदर अंदर में रिजल्ट देना चाहिए तो यह कमेटी किस बात के लिए आप कमेटी का जहां यह एसा तो है रोटी लोग खा सिते हां पाल हां आउगली में रिजल्ट दे हाय ठाल कोटनेश प्रस देडिजिए थर्म पर देल्ट का किंवे जो वह है ब्याइए जो बहुआ बिस देल्ट हमें कवे थे तो पेरिजिए भाटा जाल देल्ट देल्ट देंए हमें हम हिमाचुल से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रही है EWN24 News, Choice of हिमाचुल के साथ